और लखीमपुर खीरी हत्याकांड के सभी छह आरोपी चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिए गए हैं। वहीं सीएम योगी ने पीड़ित परिवार को पच्चीस लाख की आर्थिक मदद और फास्ट ट्रैक कोर्ट में सुनवाई का भरोसा दिया है।
Lakhimpur Kheri में दो नाबालिग बहनों से गैंगरेप और हत्या के मामले में सभी आरोपी सलाखों के पीछे पहुंच चुके हैं। सभी छह आरोपियों को ए डी जे कोर्ट ने चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में लखीमपुर जिला जेल भेज दिया है। इस बीच गुरुवार देर शाम दोनों बहनों का अंतिम संस्कार कर दिया गया। जिला प्रशासन और पीड़ित परिवार के बीच हुई बातचीत के बाद अंतिम संस्कार पर सहमति बनी। इससे पहले पीड़ित परिवार आरोपियों को फांसी दिए जाने और एक करोड़ के मुआवजे की मांग पर अड़ा था। इस बीच सीएम योगी ने लखीमपुर खीरी हत्याकांड पर बड़ा ऐलान किया है। ऐलान के मुताबिक इस मामले की फास्ट ट्रैक कोर्ट में सुनवाई होगी। फास्ट ट्रैक कोर्ट में प्रभावी पैरवी कर एक माह के भीतर दोषियों को सजा दिलाए जाने का प्रयास होगा। पीड़ित परिवार को पच्चीस लाख रुपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी। एक पक्का आवास देने और कृषि भूमि का पट्टा दिए जाने के निर्देश भी दिए गए हैं। इससे पहले जघन्य हत्याकांड के बाद हुए हंगामे और धरना प्रदर्शन के बाद आरोपियों जुनैद, सुहैल, हफीजुल रहमान, करीमुद्दीन, आरिफ और मंझिलका को गिरफ्तार कर लिया गया है। बुधवार को लखीमपुर जिले के तमोली पुरबा गांव में लड़कियों की किडनैपिंग कर गैंगरेप और हत्या की गई थी।